शहर की सामाजिक संस्था हितज्योति फाउंडेशन द्वारा तत्परता दिखाने पर भी बेसहारा अवस्था में सड़क के किनारे पड़े युवक की जान बचाने हेतु किए गए प्रयत्न आखिर विफल हुए। प्राप्त जानकारी के अनुसार हितज्योति फाउंडेशन के संस्थापक अध्यक्ष और समाज सेवी हितेश बंसोड़ को फोन पर सूचना मिली कि सामने nagpur रोड पर स्थित हेल्थ यूनिट के सामने एक युवक पड़ा है। जानकारी प्राप्त होते ही हितेश बंसोड़ अपने सहयोगियों के साथ घटनास्थल पहुंचते हैं और देखते हैं कि उक्त युवक की सांसें चल रही हैं, तो उसे उठाकर फौरन प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र सावनेर ले जाकर पहले उस पर इलाज शुरू करवाकर उक्त घटना की जानकारी सावनेर पुलिस को देकर मानवता का परिचय देते हैं। घटना की सूचना प्राप्त होते ही थानेदार मारुति मुलुक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचकर युवक की शिनाख्त कराने का प्रयास करते हैं। युवक के पास पड़े बैग में कुछ कपड़े, बच्चों के खिलौने और युवक का आधार कार्ड प्राप्त होते ही युवक की पहचान इंद्रदेव फागोजी दड़मल कोसंबी नवेगांव हुड़केश्वरी नागभीड़ जी चंद्रपुर के रूप में होने पर तुरंत उक्त घटना की सूचना नागभीड़ पुलिस को देकर उसके परिवार से संपर्क कर स्थिति बताकर उन्हें तुरंत बुलाया जाता है। तब तक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के चिकित्सकों द्वारा जारी प्राथमिक इलाज को किसी भी प्रकार का प्रतिसाद न देते दिखाई देने पर उसे तुरंत nagpur मेडिकल हॉस्पिटल रवाना करने की सलाह देते ही थानेदार मारुति मुलुक की विनती पर हितज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ अपने सहयोगियों के साथ इंद्रदेव को लेकर nagpur मेडिकल रवाना होकर इंद्रदेव की गंभीर हालत देख उसे तुरंत मेडिसिन वार्ड में भर्ती कर उसका इलाज शुरू करते हैं। इस बीच सावनेर पुलिस द्वारा युवक के परिवार को nagpur मेडिकल पहुंचने की सूचना नागभीड़ पुलिस को दी जाती है। नागभीड़ पुलिस में कार्यरत पुलिसकर्मी नितिन डाखोले स्वयं युवक के परिजन के पास पहुंचकर उन्हें nagpur रवाना कर पुलिस वाले भी इंसान होते हैं का परिचय देते हैं। इधर गंभीर युवक इंद्रदेव पर मेडिकल हॉस्पिटल के मेडिसिन वार्ड में गहन इलाज के दौरान ही सुबह तड़के पाँच बजे के करीब इंद्रदेव के निधन की खबर हितज्योति फाउंडेशन के पदाधिकारियों को प्राप्त होने पर उनका मन खिन्न हो जाता है और बस अनायास आपले प्रयत्न कठोतरी कमी पड़ले की टीस उभर कर आती है। मृतक के परिवार से प्राप्त जानकारी के अनुसार इंद्रदेव यह रेमन बोरगांव स्थित सुरुचि कंपनी में काम करता था और शनिवार को अपने घर जाने के उद्देश्य से रेमन बोरगांव से सावनेर पहुंचा था। देर रात होने से उसे nagpur हेतु साधन न मिला हो, ऐसे में वह रात गुजारने के लिए उक्त स्थान पर आराम कर रहा हो। ऐसे में उसकी तबीयत खराब होना, बेहोश होकर उक्त स्थान पर पड़े होना, नागरिकों का शराबी समझकर नजरअंदाज करना आदि कई कारण या अनबुझे सवाल मृतक अपने पीछे छोड़ गया। वहीं मानवता और समाजसेवी का दायित्व निभाने वाले हितज्योति फाउंडेशन के संस्थापक अध्यक्ष हितेश बंसोड़, उनके सहयोगी थानेदार मारुति मुलुक, हितज्योति फाउंडेशन की नागभीड़ सदस्य प्रणाली पंचभाई, नागभीड़ पुलिस के नितिन डाखोले, मेडिकल हॉस्पिटल nagpur के योगेश नासरे, आकाश कुंभलकर, प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र सावनेर आदि के संयुक्त प्रयासों से इंद्रदेव की जान बचाने हेतु किए गए प्रयासों की जितनी सराहना की जाए उतनी कम है। सावनेर से INBCN NEWS के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेली की रिपोर्ट।
Studio.